हेलो, नमस्कार मेरे सभी दोस्तों को आज मैं आप सभी को कुछ healthy tips बताना चाहता हूँ क्योंकि मैं एक आयर्वेजिक student हूँ तो आयर्वेज related मैं आपको ऐसे tips बताऊँगा जिससे कि आपकी जिन्दिगी में कुछ सुधार हो, आप स्वस्थता की और बड़े आयू कामनेन धर्मार्त स्कुसादनम आयरूपदेशे शूवेदेह परमादरह स्वस्थस्य स्वस्थरक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम्च ये आयर्वेजिका मुख्य उद्देश्य है, मोटो है, इसका यह अर्थ है स्वस्थ व्यक्ति का स्वास्थ्य बरकरार रखना और एक रोगी को निरोगी बनाना तो हम निरोगी कैसे बन सकते हैं आयुरुएद में कहा जाता है कि सारे रोगों का कारण मंदागनी होती है तो अगर हम अपनी अगनी को तीबर करते हैं जटर अगनी को हम अगर तीबर बनाते हैं तो हमें कोई रोग नहीं आएगा लेकिन आजकल जैसा दिखने में आ रहा है छोटे से छोटे बच्चे को बड़े से बड़े वेक्ति को इंडाजेशन की प्राबलम हो रही है सब कंप्लेंट्स आती हैं गैस्टिक हो रहा है गैस हो रहा है पेट क्लियर नहीं होता ये सब क्यों हो रहा है क्योंकि आजकल लोग अपनी दिन चर्या को अच्छी तरह से फॉलो नहीं कर रहे हैं रिदू चर्या को नहीं फॉलो कर रहे हैं योग प्रणायाम नहीं कर रहे हैं तो आप अपने आपको स्वस्त बनाना चाहते हैं तो स्वस्त रहने के लिए हमको सबसे पहले हमारे जो शरीर के तीन दोशे हैं वात, पित, कफ इन तीनों को समावस्था में रखना पड़ेगा तो उसके लिए हमको अपने दैनिक जीवन में कुछ बदलाव करने पड़ेंगे आजकल सुभे लोग उठते हैं कोई-कोई ब्रेकफास्ट नहीं करता है और कोई-कोई करता भी है तो कुछ भी खा लेता है तो ब्रेकफास्ट में हमें हमेशा करना चाहिए सुभे ब्रेकफास्ट और ब्रेकफास्ट के साथ-साथ हमें कोई जूस किसी भी फलो का जूस हो, कुछ भी फलो, खाने चाहिए और दुपहर को और सुबह के वक्त हमें अधिक खाना खाना चाहिए और दुपहर के वक्त आयुरेद में कहा गया है सुबह हमको राजा के जैसे खाना चाहिए दुपहर मंत्री के जैसे खाना चाहिए और रात को एक गरीब की तरह खाना खाना चाहिए क्योंकि रात तक हमारी जो पाच्चन शक्ती है रात का खाना खाते हम सो जाते हैं तो जो खाना है वो पस्ता नहीं है और मोटापे में तबदील हो जाता है इसलिए हमें सुबे जादा दुपहर को उससे कम रात को उससे कम खाना चाहिए तो हमें दुपहर में खाने के साथ तक्र यानि की लसी का प्रेयोग करना चाहिए और रात को दूद पीना चाहिए दूद का प्रेयोग करना चाहिए और पानी से related मैं आज को कुछ टिप्स बताता हूँ जैसे हम लोग क्या करते हैं पानी जो है एक बोटल या एक गलास मुँ में लगाते हैं तो पूरा पूरा पी जाते हैं पानी को ऐसे नहीं पीना है पानी इंटरवेल गैप दे दे के थोड़ा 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 पीना है जैसे कि हम पसू पक्षियों को देख सकते हैं वो कभी भी पानी पूरा एक साथ नहीं पीते हैं थोड़ा पीते हैं फिर पांच-दस मिंट बार फिर पीते हैं ऐसा क्यों करना चाहिए हमें क्योंकि हमारा जो जीब है जीब उसमें से लार्प प्रड्यूज होती है जो की क्षारिय गुनकी होती है और क्षारिय जब पेट में जाके आमल के साथ मिलता है तो वो कभी गैस्ट्रिक या फिर कोई प्रॉब्लम्स को ऐसे आने नहीं देता इसलिए हमें पानी को हमेशा इंटर्वेल्स में पीना चाहिए और खाने के बाद हमें कभी पानी नहीं पीना चाहिए हम खाने से पहले आदे घंटे पहले चालिस मिंट पहले पानी पी सकते है लेकिन खाने के बाद क्या होता है हमें भूख कब लगती है सबसे पहली तो ये बात है भूख हमें तमी लगती है जब हमारी जट्रागनी दिप्त होती है तक भूख लगती है हम खाते हैं जट्रागनी दिप्त ही होती है और जिस प्रकार हम एक जलती अगनी में पानी डाल देते हैं जिस प्रकार वो एकदम से भुझ जाती है, तो उसी प्रकार हम खाने के बाद अगर पानी पीते हैं, तो एकदम से भुझ जाती है, मन्ध हुझ जाती है और शरीर में कुछ अनेक परिवर्तन आजाते हैं, तो हमें थंडा पानी कभी नहीं पीना चाहिए, मैं देखता हूँ अदिकतर लोग फ्रीज का पानी पीते हैं, रेफ्रीजरेटर का पानी पीते हैं, मैं केरडा गया था, हमाँ पर तो गौशर्मेंट का नियम तक लागो हो चुका है, कि होटल्स वगेरा में किसी को थंडा पानी सर्व नहीं किया जाता, सबको गरम पानी ही दिया जाता है क्योंकि क्या होता है हम जब ठंडा पानी पीते हैं तो हमारे बॉड़ी का तापमान उससे एकदम भिन्न होता है तो हमारी बॉड़ी को उस पानी को नॉर्मल टेंपरेचर में लाने के लिए उर्ज़ा एनर्जी काा यूटलाइज करना पड़ता है तो वही एनर्ज़ अगर हम वाम वाटर गरम पानी थोड़ा सा पीते हैं तो वह एनर्ज़ी बच सकती है और हमारे शरीर के किसी दूसरे काम के लिए यूज हो सकती है और हमेशा सुब़े उठकर पानी पीना चाहिए आचार्य वागबट ने अपने अस्तांग संग्रह में भी कहा है कि सुबे उठके उश्याकाल में हमें पानी पीना चाहिए लेकिन आजकल लोगों का उठने का टाइम ही अलग है कोई आठ कोई नो बजे उड़ता है लेकिन हम उसको भी ऐसा इस टाइम ही कंसिदर कर सकते हैं और हमें सुबे-सुबे उठके ही पानी पीना है उससे क्या होगी हमको शार इसी तरह हम अपने आपको स्वस्तर रह सकते हैं अगली बार मैं आपसे भी लूँगा कुछ और healthy tips को ले के आऊँगा और आप सभी से उसको share करूँगा तब तक के लिए स्वस्त रहें खुश रहें खुशाल रहें धन्यवाद